जहां एक तरफ वन्य प्राणियों के संरक्षण को लेकर सरकारें तमाम कोशिशें कर रही हैं, तो वहीं दूसरी तरफ शिकारियों के हौसले बुलंद होते नजर आ रहे हैं। हालांकि अब शिकारियों को लेकर आम नागरिकों की सतर्कता उन्हें पकड़ने में कारगर साबित हो रही है। ताजा मामला दमोह जिले के तेंदूखेड़ा से सामने आया है, जहां रविवार की देर शाम लोगों ने सुरेश नाथ नाम के एक शिकारी को जंगली पशुओं के साथ पकड़ लिया और उसे वन विभाग के सुपुर्द कर दिया। मामले के मुताबिक एक व्यक्ति सेंचुरी एरिया से शिकार कर कर जानवरों को बैग को भरकर जा रहा था, तभी तेंदूखेड़ा कस्बे में लोगों को उस पर शक हुआ और उन्होंने बैग को खुलवाया तो उसमें जंगली जानवर थे जिसका शिकार किया गया था। लोगों ने शिकारी को पकड़कर वन अधिकारियों को सूचना दी, जिस पर इलाके की एसडीओ टीम के साथ मौके पर पहुंची और आरोपी शिकारी को अपनी गिरफ्त में ले लिया। रविवार की देर रात की गई कार्रवाई के बाद वन अमले अब इस पूरे मामले की जांच में जुटा हुआ है। वहीं आरोपी को सोमवार को कोर्ट में पेश किया गया। bundelitarkas के लिए दमोह से ब्यूरो रिपोर्ट।
ये था कि मैं परिक्षेत्र कार्यालय में कार्यालयीन वर्क करवा रही थी। लगभग 4:30 बजे मुझे मुखबिर के द्वारा सूचना प्राप्त हुई कि तेंदूखेड़ा में शिक्षक कॉलोनी के पीछे स्थान एग्जैक्ट बताया गया कि वहाँ पर वाइल्ड लाइफ का एक केस पकड़ा है, उसमें कुछ थैले में इसने जानवरों को मार के रखा हुआ है। तो मैंने उससे बोला ठीक है, आप बिल्कुल वहीं पकड़ के रखो, मैं आ रही हूँ। तुरंत मैंने अपनी टीम को तैयार किया और टीम को तैयार करके मैं मौका स्थल पर पहुंची। मौका स्थल पर आरोपी को वो लोग पकड़ के रखे हुए थे। आरोपी से मैंने बैग खुलवाया। बैग खुलवाने पे पता चला कि उसने 3 मॉनिटर लिजार्ड और एक खरगोश को मार के रखा हुआ है। और आरोपी से मैंने पूछा तो उसने बोला कि मैडम, हम रामादही के जंगल से लाए हैं, आज ही पकड़ा है हमने और पहली बार किया है। फिर मैं आरोपी को लेकर के अपनी ही गाड़ी में बैठा ली और मटेरियल का पूरा उसका लेकर के परिक्षेत्र कार्यालय में आ गई।
अभी तक क्या कार्रवाई की गई मैम?
अभी कार्यवाही चल रही है, प्रकरण मैं बना रही हूँ पूरा। वाइल्ड लाइफ का केस है। अभी चूंकि 5 के बाद का टाइम हो गया था, इसलिए कोर्ट में तो पेश नहीं कर सकते थे इसको, इसलिए मैं अभी कार्यालयीन कार्यवाही हमारी चल रही है प्रकरण की, और जैसे ही प्रकरण की कार्यालयीन कार्यवाही हो जाएगी आपको पुनः सूचित कर दिया जाएगा।